जम्मू के बठिंडी के अंदर मलिक मार्केट इलाके से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। यहां पर आपको बताते चलें कि जम्मू ज़िले की बठिंडी पुलिस ने एक रवि कुमार नाम के व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए व्यक्ति की तस्वीर इस समय जो है वो आप सब लोगों की मोबाइल स्क्रीन पर है। वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। एक बड़ी कामयाबी जो है वो जम्मू ज़िले की बठिंडी पुलिस ने हासिल की है और सल्यूट करना होगा वहाँ के जो चौकी इंचार्ज हैं, जिनकी तरफ से ये कार्रवाई जो है वो देखने को मिली है, जिसमें जो जानकारी हमें मिल रही है उसके मुताबिक बताइए जा रहा है कि जम्मू ज़िले की बठिंडी पुलिस की तरफ से जो है वो यहाँ पर पेट्रोलिंग की जा रही थी मलिक मार्केट इलाके में नेशनल हाईवे पर। लेकिन ऐसे में एक व्यक्ति जो कि नरवाल साइड से मलिक मार्केट की ओर आ रहा था और ऐसे में जब जो है वो उसने पुलिस को देखा तो उसके बाद उसने भागने की कोशिश करी, जिसके चलते पुलिस को इस पर शक हुआ और ऐसे में पुलिस ने जब इसे पकड़ा तो इसकी पहचान जो है वो रवि कुमार सन ऑफ किशन किशन बताई जा रही है और उम्र जो है वो सैंतालीस साल के करीब है और तलाशी लेने पर इसके पास से जो है वो लगभग 20 ग्राम के करीब जो चिट्टा है वो बरामद किया गया है। ये कोई मजाक नहीं है जनाब, ये अपने आप में एक बहुत बड़ी खबर है जो कि आप तक इस समय हम साझा करने की कोशिश कर रहे हैं कि किस तरह से व्यक्ति जो है वो यहाँ पर इस तरह से जो है वो ये चिट्टा लेकर यहाँ पर घूम रहा था, लेकिन उससे पहले जो है वो पुलिस ने इसे गिरफ्तार किया है और आगे की जो कार्रवाई है वो शुरू कर दी गई है। और फिलहाल बताइए जा रहा है कि इस व्यक्ति के पास से जो ये चिट्टा बरामद किया गया है इसकी कीमत लगभग जो है वो दो लाख के करीब बताई जा रही है। और फिलहाल पुलिस इस पूरे व्यक्ति को जो है वो अलग अलग एंगल से देख रही है कि आखिरकार ये सैंतालीस साल का रवि कुमार जो है वो ये चिट्टा लेकर जो है वो कहाँ पर जा रहा था। अफसोस की बात है कि जनाब इस उम्र में भी ये व्यक्ति जो है वो नशा बेचने का काम करता था, लेकिन बठिंडी पुलिस की तरफ से जो काम किया गया है वो काफ़ी ज़्यादा काबिल तारीफ़ है। और फिलहाल बताया जा रहा है कि एक व्यक्ति जो कि नरवाल साइड से जो है वो मलिक मार्केट नेशनल हाईवे की ओर आ रहा था और ऐसे में पैदल ये चल रहा था, लेकिन जब पुलिस को इसने देखा, जब पुलिस जो है वो रूटीन में जो पेट्रोलिंग रहती है वो कर रही थी, तो इसने पुलिस को देखकर भागने की कोशिश करी है, जिसके बाद पुलिस ने जो है वो इसे जो है वो काफ़ी ये कहें कि मुशक्क़त से पकड़ा है। और इस व्यक्ति की पहचान रवि कुमार सन ऑफ किशन, उम्र सैंतालीस साल के करीब, आर ओ बागफुल चंद फिरोजपुर पंजाब की बात और इसकी पहचान बताई जा रही है। और फिलहाल इस हवाले से पुलिस ने एफ I R number एक सौ तिरासी अब्लिक दो हज़ार चौबीस और अंडर सेक्शन आठ अब्लिक इक्कीस अब्लिक बाईस एन डी पी एस के तहत जो है वो पुलिस स्टेशन बहुफोर्ट जम्मू में मामला दर्ज कर लिया है और आगे की जो कार्रवाई है वो जो है वो शुरू कर दिया। तो आप जनता भी अपने अपने सुझाव जरूर दें कि आखिरकार पंजाब का रहने वाला ये रवि कुमार, जिसे बठिंडी पुलिस ने गिरफ्तार किया है, इसके खिलाफ किस तरह की जो है वो कार्रवाई होनी चाहिए ताकि हमारे नौजवानों को ऐसे लोगों से दूर रखा जाए और नशे से जो है वो बचाया जाए।